तो आखरकार करण और तेजस्वी ने क्यों इस रिष्टे को आगे बढ़ाने को सोचा? क्यों तेजस्वी ने करण कुंद्रा को चुना अपने लाइफ पाटनर के तौर पर और क्या हैं तेजस्वी के रियाक्शन्स अपने रिलेशन्शिप को लेकर करण को लेकर पूरी खबर की जानकारी मैं आपको लेकर आई हूँ इनके पूरे रिलेशनशिप का खुलासा करने वाली हूँ इस वीडियो में नमस्कार मैंसने अग्दा स्वागत करती हूँ आप सभी का फमारे चानल पर इस रिसेंटली इंटिव्यू के दौरान तेजस्वी प्रकाश से अफकॉस करन कुंद्रा के बारे में जिक्र ना किया जाएगे तो इपॉसिबल है ऐसे भी रिसेंट इंटिव्यू के दौरान तेजस्वी प्रकाश से इंटिव्यू में करन के बारे में ये पूछा गया जिस पर तेजस्वी प्रकाश ने साफ तोर पर कह दिया कि basically दो partners जब relationship में होते हैं तो उनके बीच एक communication gap हो जाता है एक misunderstanding होती है कभी-कभी partner कुछ कहना चाहता है अपनी emotions कुछ और express करना चाहता है लेकिन दूसरा partner उसे कुछ और ही समझ जाता है तो ये communication gap ये misunderstanding कभी-कभी relationship को काफी खत्म कर दे पड़ा होता है लेकिन ऐसे मेरे और करन में ऐसा बिलकुल नहीं है करन वैसे इंसान है जो कि मैं अगर ना भी कहूं तो वो automatically समझ जाते हैं यानि कि करन अनकही बातों को भी समझ जाते हैं ये quality है ये खासियत है करन में जो कि मुझे सबसे ज्यादा पसंद है और मुझे इस वच्छा से करन पर काफी trust है कि वो lifetime मेरे साथ और हम दोनों एक करके भी करन कुद्रा पर पूरा विश्वास है और दोनों एक दूसरी में के साथ काफी खुष है मेंट परी चुदे कपल है अब इस खुशकबरी को सुनकर और तेजस्वी के रियाक्शन को सुनकर आपके क्या है रियाक्शन हमारे साथ शेर करें तब आम अपडेट्स के बड़ी नहीं चानल के साथ खुशक तो अपके रियाक्शन हरत दूसरे के सब्सक्राइब दो पर सब्सक्राइब करें लिए बड़ी नहीं चालल के साथ।